में 25 मार्च को देर रात एक दर्दनाक हादसा हुआ। हादसे का वीडियो देखकर पूरी दुनिया दंग रह गई। एक जहाज के टकराने से पलक झपकते ही America का francis scott key पुल टूटकर नदी में गिर गया। हादसे में करीब आठ लोग भी नदी में गिर गए। जानकारी के अनुसार क्रू का जहाज से नियंत्रण खत्म हो गया, जिसके चलते यह हादसा हुआ। मामले में दो लोगों को बचा लिया गया है, लेकिन छह लोग अब भी लापता हैं। इन लापता लोगों की मौत की आशंका भी जताई जा रही है। इस हादसे के बाद से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई सवाल उठाए जा रहे हैं। क्या इस हादसे के पीछे कोई आतंकी मकसद था? इस हादसे में कितने लोग लापता हैं? क्या इस हादसे में जानमाल की हानि भी हुई है? ऐसे तमाम सवाल सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं। इन्हीं सारे सवालों का जवाब देने के लिए उसी दिन America के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। आइए आपको बताते हैं उन्होंने क्या कहा। बाल्टीमोर हादसे पर प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए बाइडेन ने कहा, घटनास्थल पर तैनात अधिकारियों का अनुमान है कि छह लोग अब भी लापता हैं। हालाँकि ये संख्या बढ़ भी सकती है। सभी को ढूँढने के लिए बचाव अभियान जारी है। अब तक मिले सभी सबूतों से यही लग रहा है कि ये एक भयानक दुर्घटना थी। फिलहाल तो ये जानबूझकर किया काम नहीं लग रहा है। दुर्घटना में तबाह हुए पुल का सरकार फिर से निर्माण करेगी। इस हादसे के शिकार हुए जहाज की पहचान डाली के रूप में हुई है, जो America के बाल्टीमोर से श्रीलंका के कोलंबो के लिए रवाना हुआ था और तड़के डेढ़ बजे दुर्घटनाग्रस्त हो गया। अगर इस हादसे की वजह के बारे में बात करें तो फुटेज देखने के बाद एक्सपर्ट ने हादसे की चार वजहें बताई हैं, जिनमें जहाज का मुख्य engine failure, steering failure, generator blackout या तकनीकी कारण बताए जा रहे हैं। ऐसा भी संभव है कि इस हादसे के पीछे पूरी गलती पायलट की ही हो। जानकारी के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि America के बाल्टीमोर में francis scott key bridge पर दुर्घटनाग्रस्त हुए कंटेनर जहाज पर सवार सभी 22 क्रू मेंबर भारतीय थे। इस जहाज को संचालित करने वाली कंपनी ने बताया है कि ये सभी क्रू मेंबर्स सुरक्षित हैं। सिनर्जी मरीन ग्रुप ने एक बयान में यह स्पष्ट भी किया है कि दो पायलटों सहित क्रू मेंबर के सभी सदस्यों का पता लगा लिया गया है और कोई हाथाहाथ नहीं हुआ है। आपको बता दें कि ढहने वाला बाल्टीमोर के दक्षिण में स्थित ये पुल पटाप्सको नदी पर डेढ़ मील से अधिक लंबा है। इसे मार्च 1977 में खोला गया था, जो एक प्रमुख संपर्क बिंदु के रूप में काम कर रहा था। francis scott key bridge का नाम the star spangled banner के लेखक के नाम पर रखा गया था। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएँ। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म।